नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे class 8 SST history का चैप्टर नंबर 3 और इसके कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहले क्वेश्चन में बोला गया है when did the Mughal emperor when did the Mughal emperor appointed the East India Company as Diwan of Bengal. तो मुगल ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवान ऑफ बंगाल कब बनाया था, किस साल में बनाया था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा 1765। तो फर्स्ट ऑप्शन, जो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is question number 2। इसमें कहा गया है Mahatma Gandhi's visit in 1917 mark the beginning of Champaran movement. तो महात्मा गांधी चंपारण मूवमेंट के लिए विजिट करते हैं, चंपारण में विजिट करते हैं कब? 1917 में। तो आपको बताना है चंपारण मूवमेंट में जो विजिट हुआ था वो किसके अगेंस्ट हुआ था, किस प्लांटर्स के अगेंस्ट हुआ था। तो first option is cotton planters, second option is indigo planters and third option is jute planters. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर है option number B, that is indigo planters. Next question पे आते हैं। Next question is question number 3। इसमें कहा गया है before 1865 the company had purchased goods in India by. तो देखिए जो 1865 से अगर पहले की बात करी जाए तो जो कंपनी थी वो कैसे अपने गुड्स को परचेज करती थी, भारत से जो गुड्स को परचेज करती थी वो कैसे परचेज करती थी। तो first option is loan from banks, क्या बैंक से लोन लेती थी। Second option is importing gold and silver from Britain, क्या इंपोर्ट करती थी गोल्ड और सिल्वर को ब्रिटेन से। इंपोर्ट करने का मतलब होता है बाहर से पैसा लेके आना। देखिए दो चीज़ें होती हैं, एक इंपोर्ट होता है और एक एक्सपोर्ट होता है। इंपोर्ट का मतलब होता है कोई भी चीज़ अगर फॉरेन कंट्री से दूसरी कंट्री में जाए, जैसे अप-, अपनी कंट्री में अगर कोई चीज़ फॉरेन कंट्री से आती है तो उसको बोलेंगे इंपोर्ट, और अगर कोई चीज़ हमारी कंट्री से दूसरी कंट्री में जाती है that is called export. तो इसका आंसर भी यही सही है कि ये लोग क्या करते थे, ये लोग इम्पोर्ट करते थे गोल्ड और सिल्वर को कहाँ से, ब्रिटेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो next question is question number 4। इसमें कहा गया है टेरिबल फेमीन। देखिए फेमीन आई थी, आपको पता होगा बंगाल में एक बहुत खतरनाक फेमीन आई थी। तो यही पूछा गया है बंगाल में जो फेमीन आई थी तो उसमें आप लोग याद रखिएगा 10 मिलियन लोग मारे गए थे, मर गए थे, 10 मिलियन लोग की हत्या हो गई थी, मतलब 10 मिलियन लोग ख़त्म हो गए थे, डेथ हो गई थी टेन, 10 मिलियन लोगों की। और उस समय जो टोटल पॉपुलेशन हुआ करती थी वो अप्रॉक्सीमेटली हन-, अ, 30 मिलियन हुआ करती थी। और ये आप समझ लीजिए कि 1/3 जो पॉपुलेशन थी वो ख़त्म हो गई थी। इस, इतनी टेरिबल ये फेमीन थी। तो आपको यही बताना है कि फेमीन कब आई थी, उसका आपको ईयर बताना है। तो इसका आंसर है 1770। तो 1770 में ऐसा हुआ था। Next question is question number 5। इसमें कहा गया है nearly dash of people died in Bengal famine that occurred in 1770। तो 1770 में जो फेमीन आई थी उसमें कितने लोग मर गए थे, तो 1/3 ऑफ द पॉपुलेशन मारी गई थी, 1/3 ऑफ द पॉपुलेशन की डेथ हो गई थी। बहुत ही खतरनाक फेमीन थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है। इसमें कहा गया है according to British revenue records Mahal is. तो महल क्या होता था ब्रिटिश रेवेन्यू रिकॉर्ड के हिसाब से आपको ये बताना है। तो first option is revenue state होती थी, second option is British empire, third option is place where zamindar lives. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा रेवेन्यू स्टेट। तो रेवेन्यू स्टेट होती थी महल।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है, इसमें कहा गया है who was the governor of Madras in 1819। तो 1819 में मद्रास का गवर्नर कौन था आपको ये बताना है। तो मद्रास के गवर्नर थे थॉमस मुनरो। तो Thomas Munro was the governor of Madras in nineteen hundred, 1819। Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 में बोला गया है हु कमीशन द पेंटर्स। अब देखिए, अ, पेंटर्स को क-, कमीशन किया था, पेंटर्स का रिक्रूटमेंट किया था किसने, ये पूछा गया है। और उस पेंटर का रिक्रूटमेंट क्यों किया गया था कि वो उसकी जो लाइफ थी उसके बारे में, उसकी मेमोरीज़ को क्या कर सके, वो पेंट कर सके। ठीक है, तो ऐसा काम किसने किया है, ऐसा काम किया है रॉबर्ट क्लाइव ने। ठीक है, और रॉबर्ट क्लाइव आप लोग को पता भी होगा, बंगाल का गवर्नर था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is question number 9। इसमें कहा गया है which governor general introduce the permanent settlement. तो परमानेंट सेटलमेंट बहुत इंपॉर्टेंट सेटलमेंट थी और परमानेंट सेटलमेंट में जो, जो, जो भी, अ, मतलब ये कह सकते हैं जो भी टैक्सेस थे वो क्या कर दिए गए थे, फिक्स कर दिए गए थे। जो भी इनकम लेनी थी, अ, लोगों से, जो भी लैंड का इनकम चाहिए थी, अ, वो क्या कर दी गई थी, फिक्स कर दी गई थी परमानेंट सेटलमेंट में। और वो परमानेंट सेटलमेंट कौन लेके आया था, तो परमानेंट सेटलमेंट लेके आया था लॉर्ड कॉर्नवालिस। और कब आई थी परमानेंट सेटलमेंट, तो परमानेंट सेटलमेंट आई है 1793 में। तो 1793 में परमानेंट सेटलमेंट आई है, आप लोग को ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 में बोला गया है the main function of company as Diwan was to look after dash of Bengal. तो किस चीज़ को देखना रहता था, दीवानी जब बना दी गई थी, जब दीवानी प्रोवाइड कर दी गई थी किसको, अ, ब्रिटिश जो कंपनी सरकार थी, जब कंपनी जो कंपनी थी उसको जब दीवानी प्रोवाइड करी गई ब्रिट-, बंगाल की, तो उसको मेन फंक्शन जो करना था वो क्या देखना था, तो मेन फंक्शन उसका क्या था, मेन फंक्शन था उसका फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, that is financial administration. Next question पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अगले क्वेश्चन में बोला गया है कमर्शियल क्रॉप क्या होते हैं, तो कमर्शियल क्रॉप वो क्रॉप है, देखिए कमर्शियल का मतलब होता है that is use for sale. तो कमर्शियल क्रॉप ऐसे क्रॉप होते हैं जिनको कल्टीवेट किया जाता है किस चीज़ के लिए, बेचने के लिए, तो उनको कहते हैं कल्टीवेटेड फॉर सेल। जैसे टी है, जैसे कॉफ़ी है, तो they are commercial crops. Sugar cane है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है company introduced permanent settlement in the year. तो अभी देखिए मैंने आपको बताया था कि परमानेंट सेटलमेंट कब आया, तो परमानेंट सेटलमेंट आया था 1793 में। तो आप लोग को याद रखना है कि परमानेंट सेटलमेंट कब आया है, परमानेंट सेटलमेंट आया है 1793 में। और साथ ही साथ आपको याद रखना है कि गवर्नर जनरल कौन था उस समय, तो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो कॉर्नवालिस के, अ, प्रेसिडेंटशिप में, या ये कह सकते हैं कॉर्नवालिस, अ, परमानेंट सेटलमेंट को लेकर आए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is question number 13। इसमें कहा गया है by the terms of permanent settlement the rajas and talukdars were, were recognised as. तो राजा जो थे और तालुकदार जो थे उनको क्या कहा जाता था, मतलब वो क्या बन चुके थे, तो वो ज़मींदार, अ, उनको रिकॉग्निशन दी गई थी ज़मींदार की। बी ऑप्शन इज दीवान की रिकॉग्निशन दी गई थी या पीजेंट्स की रिकॉग्निशन दी गई थी। तो आप लोग को याद रखना है कि परमानेंट सेटलमेंट के तहत इनको जो रिकॉग्निशन दी गई थी राजास को और तालुकदार्स को, वो किसकी दी गई थी, वो दी गई थी ज़मींदार्स की। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, that is zamindars.
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है। इसमें कहा गया बीघा क्या होता है। तो बीघा देखिए, बीघा एक लैंड को मेजरमेंट, लैंड को मेजर करने की एक यूनिट होती है। तो it is a unit of measuring land. तो मेजरमेंट ऑफ लैंड के लिए एक यूनिट है जिसको बीघा कहते हैं। और आज भी विलेजेस में इस यूनिट को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जब फार्मर्स अपने खेतों की जो लैंड होती हैं, जो लैंड्स को लोग मेजर करते हैं, तो उसके लिए इस यूनिट को यूज़ करते हैं, that is bigha. Next question पे आते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में उससे पहले हम लोग एक थोड़ा सा ही भी समझ लेते हैं। The estimated revenue of each plot within a village was added up to calculate the revenue that each village had to pay. तो देखिए ये क्या किया जाता था, जब महलवारी सिस्टम आया तो महलवारी सिस्टम में क्या होता था कि जो हर एक प्लॉट की जो रेवेन्यू होती थी उसको एक बार कैलकुलेट किया जाता था, ऐड किया जाता था और और उसके बाद जो होता था पूरे विलेज की उस हिसाब से रेवेन्यू निकाली जाती थी और फिर उसका जो प्रपोर्शन रहता था वो टैक्स के रूप में दिया जाता था। तो ये महलवारी सिस्टम का था। तीन तरीके के सेटलमेंट्स आई हैं। पहला था परमानेंट सेटलमेंट, दूसरी जो सेटलमेंट आई उसका नाम था महलवारी, और तीसरी जो सेटलमेंट आई उसका नाम था रैयतवारी। ठीक है, तो ये तीन सेटलमेंट आप लोग को याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है the charge of collecting the revenue and paying it to company was given to the village headman rather than the zamindar. तो देखिए जो चार्ज, जो कलेक्शन था मनी का, जो रेवेन्यू का कलेक्शन था और जो कंपनी को पैसा देना रहता था वो अब किसको दे दिया गया, विलेज हेडमैन को दे दिया गया और ज़मींदार से वो जो पोजीशन थी वो छीन ली गई थी। तो ये किस में किया गया था, ये किस सिस्टम में किया गया था, क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये किया गया था महलवारी सिस्टम में। तो महलवारी सिस्टम में ऐसा किया गया था कि विलेज हेडमैन, जो जो विलेज, आप देखिए विलेज क्या होता है, तो विलेज एक तरीके से महल नाम दिया गया है विलेज को, मतलब जो स्टेट होती थी उसको क्या बोल देते थे, विलेज बोल देते थे। और यहाँ का जो हेड होता था वो क्या करता था, रेवेन्यू कलेक्ट करता था और रेवेन्यू जाके किसको प्रोवाइड करता था, कंपनी को प्रोवाइड करता था। और इसका भी शेयर रहता था जो उसको कलेक्ट करता था, मतलब जो विलेज हेडमैन होता था उसका भी शेयर होता था इसमें। तो this was Mahalwari system. तो इसका आंसर हो जाएगा महलवारी सेटलमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 है। इसमें कहा गया which system of land settlement was introduced in 1819। तो 1819 में जो लैंड सेटलमेंट आया उसका क्या नाम था, उसका नाम था रैयतवारी सिस्टम। तो मैं आपको सबकी एक बार बता देता हूँ। तो देखिए महलवारी सिस्टम जो आया ये आया 1822 में। इसके बाद दो रैयतवारी है वो कब आई थी, तो रैयतवारी सिस्टम आया था 1819 में। और सबसे पहले जो आया था वो कौन सा सेटलमेंट था, परमानेंट सेटलमेंट था जो आया था 1793 में। तो ये हमारे सेटलमेंट्स हैं और उनके ईयर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is question number 17। इसमें कहा गया है in the north western province of Bengal presidency an English man called Holt Mackenzie devise the new system called. अब देखिए होल्ट मैकेंजी ने किस सिस्टम को डिवाइस किया था ये आपको बताना है, किस सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था ये आपको बताना है, और किस ईयर में इंट्रोड्यूस किया था। तो इंट्रोड्यूस इंट्रोडक्शन का जो ईयर है दैट इज़ 1822। तो 1822 में अभी हम लोग ने देखा था कौन सा सिस्टम नया आया था, कौन सा सेटलमेंट आया था? तो that is Mahalwari settlement. Next question पे आते हैं। Next question is question number 18। इसमें कहा गया है in the British territories in south there was a similar move away from the idea of permanent settlement. The new system was devised came to be known as. तो देखिए साउथ में भी सेम चीज़ हुई थी। साउथ में भी जो परमानेंट सेटलमेंट का आइडिया था उसको हटा के एक नया आइडिया लाया गया था, नए टाइप की सेटलमेंट लाई गई थी और उस सेटलमेंट का नाम क्या था? उस सेटलमेंट का नाम था रैयतवारी सेटलमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है, क्वेश्चन नंबर 19 है, इसमें कहा गया है which settlement was tried on a small scale by captain Alexander Read. तो कैप्टन अलेक्जेंडर रीड ने कौन सा सेटलमेंट स्टार्ट किया, मतलब जो उसको ट्राई किया था, स्टार्ट नहीं कह सकते, उन्होंने भी मतलब ट्राई किया था। और कहाँ ट्राई किया था? तो उन एरियाज़ में ट्राई किया था जिसको, जिसको ब्रिटिशर्स ने या जिसको कंपनी ने टीपू सुल्तान से छीन लिया था। तो आप लोग को पता होगा चार एंग्लो मराठा एंग्लो मैसूर वॉर हुए थे, जिसमें दो एंग्लो मैसूर हैदर अली ने लड़े थे और दो एंग्लो मैसूर वॉर जो थे वो टीपू सुल्तान और ब्रिटिशर्स के बीच में हुए थे, क्योंकि जो हैदर अली थे उनकी डेथ हो गई थी। तो इस जो फोर्थ एंग्लो मराठा मराठा एंग्लो जो मैसूर वॉर थे उसके बाद जो है कि बहुत सारी ज़मीन जो थी, बहुत सारा जो लैंड जो था वो ब्रिटिशर्स के पास आ गया था। तो उन लैंड्स पे जो सेटलमेंट यूज़ करी गई थी, जो सेटलमेंट्स लगाई जा रही थी अलेक्जेंडर रीड के द्वारा, वो कौन सी सेटलमेंट थी? तो उस सेटलमेंट का नाम है रैयतवारी सेटलमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 20 बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें कहा गया गुमस्तास वर द एजेंट्स ऑफ, तो गुमस्तास किसके एजेंट्स थे? तो गुमस्तास प्लांटर्स के एजेंट्स थे, ठीक है। तो प्लांटर्स के एजेंट्स कौन थे? गुमस्तास थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is question number 21। इसमें कहा गया है by the late nineteen century the company was trying its best to expand the cultivation of. तो देखिए लेट नाइनटीन सेंचुरी में जो नाइनटीन सेंचुरी का एंड था उसमें क्या था कि कंपनी क्या चीज़ एक्सपैंड करने की कोशिश कर रही थी, कंपनी किस चीज़ का किस चीज़ का प्रोडक्शन एक्सपैंड करने की कोशिश कर रही थी। तो उसमें ओपियम भी आता है और उसमें इंडिगो भी आता है। तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा ए एंड बी। और ओपियम से मुझे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट याद आती है कि आप लोग को रॉबर्ट क्लाइव के बारे में पता होगा। तो रॉबर्ट क्लाइव की जो डेथ हुई है वो भी कहीं ना कहीं ओपियम की ही, मतलब एक्स्ट्रा डोसेज वो लेते रहते थे, तो इसी की एक्स्ट्रा डोसेज से ही रॉबर्ट क्लाइव की भी डेथ हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रू और फॉल्स वाला क्वेश्चन है। इसमें कहा गया the figure represents Kalamkari print created by weavers of Andhra Pradesh in India. तो ये जो आप फिगर देख रहे हैं ये NCERT का फिगर है और ये क्या है, ये कलमकारी प्रिंट है, इसको कलमकारी प्रिंट कहते हैं, कलमकारी है ये। और ये कहाँ की है, आंध्र प्रदेश की है। तो क्या ये सही है? तो आंसर है ट्रू, ये बिल्कुल सही है। और देखिए जो इसमें कलर यूज़ हो रहा है, वो जो ब्लू कलर यूज़ हो रहा है दैट इज़ इंडिगो। तो इंडिगो आपको पता है इंडिगो की खेती होती थी और इंडिगो यहाँ पे यूज़ किया जाता था कलमकारी को बनाने के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए यहाँ पे वही चीज़ लिखी गई है। Next question is question number 22। इसमें कहा गया है after indigo European cloth manufacture they had to depend on another plant called dash to make violet and blue dyes. तो वॉयलेट और ब्लू डाइस को बनाने के लिए अब क्या हुआ था, इंडिगो का प्रोडक्शन uh, कम हो गया था, लोगों ने मना कर दिया था इंडिगो को नहीं कल्टीवेट करेंगे। तो क्या हुआ था, यूरोपियन मैन्युफैक्चरर्स ने एक नया uh, नई नई तरीके की एक प्लांट को जनरेट किया, नए नए तरीके के प्लांट को उन्होंने ग्रो करना स्टार्ट किया और उस नए तरीके के प्लांट का नाम क्या है, तो वोड कहते हैं उसको, W A A D woad उसका करेक्ट नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 23 में बोला है the picture shows the slave revolt in Saint Dominique. तो सेंट डोमिनिक में जो ये रिवोल्ट हुआ था, क्या ये पिक्चर उसी की है? तो बिल्कुल सही है, इंडिगो प्लांटर्स यहाँ पे रिवोल्ट किए थे, तो ये बिल्कुल सही पिक्चर है। तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा, answer will be A option, that is true. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखिए यहाँ पे छोटी सी बात ये भी कर लेते हैं कि कौन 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 सी कंपनियाँ कहाँ कहाँ पे इंडिगो को प्रोड्यूस करने की कोशिश कर रही थी। तो देखिए फ्रेंच जो फ्रेंच लोग थे वो कहाँ पे इंडिगो को कल्टीवेट कर रहे थे, तो सेंट डोमिनिक में कल्टीवेट कर रहे थे और सेंट डोमिनिक कहाँ पे है, करीबियन आइलैंड में है। नेक्स्ट इसके बाद जो पोर्टुगीज़ जो थे, पोर्चुगीज़ जो थे वो कहाँ पे कल्टीवेट करने की कोशिश कर रहे थे, ब्राज़ील में। इसके बाद जो इंग्लिशमैन थे वो जमाइका में, और जो स्पेनिश लोग थे वो वेनेजुला में उसको कल्टीवेट करने की कोशिश करते थे, कल्टीवेट करते थे इंडिगो प्लांटेशन को। और इंडो इंडिगो प्लांटेशन नॉर्थ अमेरिका में भी बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो गया था और बहुत ज़्यादा वहाँ पे भी उसका कल्टीवेशन होता था। इसके बाद एक चीज़ आपको ये भी समझनी है कि जो ला, मतलब लास्ट एटीन सेंचुरी जो था उसमें इंडिगो कल्टीवेशन बंगाल में बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि 1788 में जब आप देखेंगे तो 30% ऑफ इंडिगो जो था वो इंपोर्ट किया जाता था ब्रिटेन में। मतलब जो ब्रिटेन में जो इंडिया का इंडिगो जाता था वो कितना परसेंट था, 30% था इन ईयर 1788। लेकिन आगे चल के एटीन हंड्रेड टेन के अबाउट वो कितना हो गया था, 95% इंडिगो हो गया था। मतलब जो 95% जो इंपोर्ट था वो कहाँ से आने लग गया था ब्रिटेन में, इंडिया से आने लग गया था। किस ईयर में, 1810 के आसपास। तो यहाँ पे ये हम लोग समझ सकते हैं कि इंडिया में बहुत तेज़ी से कल्टीवेशन इंडिगो का बढ़ा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो तरीके के आपको ये भी मिलेंगे, जो दो सिस्टम्स थे इंडिगो कल्टीवेशन के वो भी आपको पता होना चाहिए क्या होते हैं। तो जो दो सिस्टम्स होते हैं उसमें सबसे पहला जो सिस्टम होता है वो निज होता है और दूसरा जो सिस्टम होता है वो रैयती होता है। अब देखिए निज में आपको क्या समझना है, निज में होता क्या था, तो निज में जो प्लांटर्स होते थे वो क्या करते थे, वो इंडिया जो लेबरर्स होते थे उनको हायर करते थे और अपनी जो भी उनके पास लैंड होती थी और जो भी उनके पास मतलब लैंड्स होती थी उस पर वो क्या करते थे, उन लोग से काम करवाते थे, उन लोग से इंडिगो का कल्टीवेशन कराते थे। और जब रैयती की बात करते हैं तो रैयती में आपको ये समझना है कि रैयती में आपको ये समझना है कि जो रैयत होती थी, बड़ी बड़ी जो रैयत होती थी, उनके साथ ये लोग क्या कर लेते थे, एग्रीमेंट कर लेते थे प्लांटर्स लोग। और फिर क्या होता था, वो प्लांटर्स के साथ ऐसा एग्रीमेंट करते थे जिससे प्लांटर्स क्या करते थे, प्लांटर्स मजबूर होते थे कि उनको इंडिगो कल्टीवेट करना पड़ता था। तो इस तरीके से दो तरीके के आपके इंडिगो कल्टीवेशन के सिस्टम्स हैं जो आप लोग को पढ़ने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is question number 24। इसमें कहा गया है within the system of niche cultivation the planters produced indigo in lands that he directly control. तो बिल्कुल सही बात है, अभी मैंने आपको बताया था निज कल्टीवेशन में क्या होता है। तो निज कल्टीवेशन में आपको पता है प्लांटर्स जो हैं वो इंडिगो जिस, इंडिगो उन्हीं खेतों पे लगाएंगे जिस पे उनका डायरेक्ट कंट्रोल होता था। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, that is option number true, A option. Last question पे आते हैं। लास्ट क्वेश्चन इज वत। वत रिफर्स टू, तो वत क्या होता है, तो वत एक फर्मेंटिंग वेसल भी होता है और वत एक स्टोरेज वेसल भी होता है। दोनों को यूज़ करते हैं कहाँ पे, इंडिगो का जब प्रोडक्शन करते हैं तो इसका यूज़ होता है किसका, वत का। तो इसका आंसर हो जाएगा option A and B both are correct, that is option number C. तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखेंगे। अगले लेक्चर पर एक और नए MCQ के सेशन के साथ आपके साथ मुलाकात होगी। Till then thank you very much, good bye, जय हिंद।